हरियाणा में जाट आरक्षण की मांग एक बार फिर से तेज हो गई है। रविवार को ऑल इंडिया जाट आरक्षण बचाओ महा आंदोलन के बैनर तले एकत्रित हुए जाट नेताओं ने भाजपा सरकार पर हमला बोला। इंडियन एक्सप्रेस की एक खबर के मुताबिक यूपी, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश से आए जाट नेताओं का कहना है कि बीजेपी सरकार ने आरक्षण की मांग न मानकर उनके साथ धोखा किया है, जबकि आर्थिक रूप से पिछड़े सामान्य वर्ग के लोगों को सात दिन के भीतर दस फ़ीसदी आरक्षण दे दिया गया। भाजपा से नाराज़ चल रहे जाट नेताओं ने कहा कि वे आगामी लोकसभा चुनाव में मायावती का समर्थन करेंगे। यूपी के जाट नेताओं ने कहा है कि वो अपने समुदाय के लोगों से मायावती के लिए वोट डालने को कहेंगे, क्योंकि वो यूपी की एकमात्र नेता है जिन्होंने जाटों के आरक्षण दिए जाने का समर्थन किया है। मायावती ने हरियाणा में 2016 में जाट आंदोलन में सरकार द्वारा जाटों पर की गई कार्रवाई की कड़ी आलोचना की थी। एआईजीबीएम के मुख्य समन्वयक धर्मवीर चौधरी ने दिल्ली में पत्रकारों को संबोधित करते हुए कहा, पिछली सरकार यूपीए ने हमें केंद्र की नौकरियों में आरक्षण दे दिया था, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट में इसे चुनौती दी गई, तब वर्तमान एनडीए सरकार ने जानबूझकर हमारे केस पर गंभीरता से बहस नहीं की, जिसके बाद से सरकार के आदेश को कोर्ट ने रद्द कर दिया। इसके बाद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमें केवल आश्वासन दे रहे हैं। हम सरकार को चुनौती देते हैं कि जाटो संघ अब और बहानेबाजी नहीं चलेगी। हम उन 131 चुनावी क्षेत्रों में भाजपा के खिलाफ चुनाव प्रचार करेंगे, जहां जाट वोटरों की संख्या अधिक है। ब्यूरो रिपोर्ट, AWAAZ INDIA, प्रीतम मुलकुंडे, हरियाणा।